इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से जरूर सलाह ले। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करत और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है, तो उसमें हमारी कोई जिम्मिदारी नहीं होगी. एसोफाइन एलिस कैपसूल एसार डॉक्टर के पर्चे पर मिलने वाली दवा है, जिसकी मदद से सीने में जलन, पेट में दर्द्व जलन जैसे लक्षनों को ठीक करके गेस्ट्रोइसोफेगल रिफ्लक्स डिजीज, यानि की एसिड रिफ्लक्स और पैप्टिकल्स डिजीज का इलाज किया जाता है. यह बेचैनी को रोकने के लिए पेट में एसिड को बनने से रोकता है. एसोफाइन एलिस कैपसूल एसार को डॉक्टर द्वारा सलाह दी गई खुराक और अवधी के अनुसार बिना भुजन के लिया जाता है. दोज आपकी कंडीशन और दवा के प्रती आपके रिस्पॉंस पर निर्भर करेगी. डॉक्टर द्वारा निर्धारित अवधी तक इस दवा का सेवन जारी रखें. अगर आप इलाज को जल्दी रोकते हैं, तो आपके लक्षन वापस आ सकते हैं, और आपकी स्थिती और भी खराब हो सकती है. अपनी हिल्थके टीम को अन्य सभी दवाओं के बारे में बताएं जो आप ले रहे हैं, क्यूंकि वो दवाएं इस दवा को प्रभावित या इससे प्रभावित हो सकती हैं. सबसे सामाने साइड इफेक्ट डायरिया, यानि की दस्थ, मिचली आना, उल्टी, पेट में दर्ध, पेट फूलना, यानि की कैस बनना, कब्ज और सिर्ध दर्ध हैं. इनमें से अधिकान शस्थाई होते हैं और आमतोर पर समय के साथ सही हो जाते हैं. अगर आप इनमें से किसी भी साइड इफेक्ट को लेकर चिंतित हैं, तो अपने डॉक्टर से बात करें. कब्ज को दूर करने के लिए आपको फाइबर से भरपूर भूजन खाना चाहिए और हाइडरेटर रहना चाहिए. इससे नींद आना भी हो सकता है. इसलिए जब तक आपको यह पता न चल जाए कि दवा आपको किस प्रकार से प्रभावित करती है, तब तक ड्राइविंग तथा मानसे के कागरता की आवशक्ता वाली कोई भी गतिविधी न करें. यह दवा लेने के दोरान शराब पीने से बचें क्यूंकि इससे आपको अधिक नींद आ सकती है. लाइफस्टाइल में परिवर्तन जैसे ठंड़ा दूद लेना और गरम चाय, कॉफी, मसालेदार भोजन या चॉकलिट से बहतर परिनाम पाने में मदद मिल सकती है. इस दवा को लेने से पहले, अगर आप गर्भवती हैं, गर्भवती होने की योजना बना रहे हैं या स्तनपान करा रहे हैं, तो आपको अपने डॉक्टर को बताना चाहिए. अगर आपको लिवर या किड्नी की कोई बीमारी है, तो आपको अपने डॉक्टर को भी बताना आपके लिए उप्युक्षुरा क्लिक सके विडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद अगर आपको विडियो अच्छी लगी हो तो विडियो को लाइक करें और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें और और अल नोटि क्लिक करें धन्यवाद